हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज फिर से Study Tips में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पे हम फिर से आज JPSC Crash Course में आपके लिए नागवंशी शासन लेकर आए हैं। नागवंशी शासन, पिछले बार जैसे कि हम लोगों ने किसी और शासन के बारे में बात किया था, आपने अगर अभी तक नहीं देखा हो तो आप जाके प्लेलिस्ट में JPSC और JSSC के JSSC के प्लेलिस्ट में जाकर आप उसको चेक कर सकते हो। और हम लोगों ने बहुत ही कम समय में बहुत ही ज़्यादा तैयारी के लिए जो योजना बनाई है, जो प्लानिंग किया है, वो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाली है। तो बने रहिए हमारे साथ पूरे वीडियो में और पूरे सेशन में। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी में एक नया जोश और एक नया उमंग भरने के लिए स्टडी Study Tips आप सभी के साथ है। आइए चलते हैं आगे और देखते हैं नागवंशी के कुछ मुख्य बिंदु हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और बहुत सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी आपके इसमें इनबिल्ट किए गए हैं। तो सबसे पहले झारखंड की जनजातीय शासन व्यवस्था, ये पार्ट टू आज हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें नागवंशी शासन व्यवस्था के बारे में आज हम लोग पढ़ रहे हैं। नागवंशी शासन व्यवस्था छोटा नागपुर के नागवंशी राजाओं की शासन व्यवस्था को नागवंशी शासन व्यवस्था कहा जाता है। तो देखिए, एक यहाँ पे नागवंशी जो राजाएं हैं छोटा नागपुर में स्थित, उन्हीं के शासन को ये नागवंशी शासन व्यवस्था कहा जाता है, जो उन्होंने शासन व्यवस्था दे रहे हैं, दिया जाता है उनके द्वारा, है ना। प्रथम शताब्दी चौसठवीं ईस्वी में मुंडाओं के राज व्यवस्था नागवंशियों को हस्तांतरित हुई है। याद रखेंगे कौन सी शताब्दी, तो प्रथम शताब्दी चौसठवीं, ठीक है, चौसठ ईस्वी में मुंडाओ, ठीक है, सिक्सटी फोर ईस्वी में, ठीक है, ये याद रखना है, ठीक है। प्रथम शताब्दी के चौसठवीं ईस्वी में मुंडाओं को राज व्यवस्था नागवंशियों को हस्तांतरित हुई थी, ठीक है, यानी कि मुंडाओं से नागवंशियों में इनका राज व्यवस्था जो कि इनको दे दिया गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और कौन से विशेष मुख्य बिंदु हैं जो कि नागवंशी शासन व्यवस्था से एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नागवंशियों को प्रथम राजा फनी मुकुट ने, देखिए याद रखिएगा ये सब नाम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। नागवंशियों के प्रथम राजा फनी मुकुट राय, यानी कि नागवंशियों के प्रथम राजा कौन हो गए? राजा फनी मुकुट राय ने पढ़ा व्यवस्था को समाप्त नहीं किया, ना ही कोई परिवर्तन किया, बल्कि इसे विस्तार देने का ही प्रयास किया है। जो पढ़ा व्यवस्था था, आप लोगों ने पिछले जो व्यवस्था शासन व्यवस्था हम लोगों ने पढ़ा था, उसमें आप लोगों को पता है।
हम लोगों ने बहुत ही अच्छे से डील किया था उसको। तो वो पढ़ा व्यवस्था क्या है आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। अगर हमारे पिछले वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो जाके आप चेक कीजिए जल्दी से और इसका आंसर आप ढूंढिए कि पढ़ा व्यवस्था किसको कहा जाता है, है ना, और हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है आपको, ठीक है। तो इसको समाप्त नहीं किया उन्होंने, यानी कि समाप्त नहीं किया कि इसको बर्खास्त से सब कुछ नहीं किया, उनको एक विस्तार देने, विस्तार रूप देने का प्रयास किया। फनी मुकुट राय, देखिए हमेशा याद रखिएगा फनी मुकुट राय कौन थे? नागवंशियों के प्रथम राजा ने राजवंशी राज की स्थापना की थी। अब आपको याद हो गया होगा जब नाग नागवंशी राज्य की स्थापना की थी उनके प्रथम राजा फनी मुकुट राय जी ही होंगे। जब उन्होंने अपने राजकाल काल में इस वंश की स्थापना की तो उन्होंने वही होंगे सबसे पहले राजा उसके, ठीक है। अब नेक्स्ट और एक पॉइंट है, फनी मुकुट रायन पहला नागवंशी राजा थे। ये चीज अभी हम लोगों ने डिस्कस भी किया। फनी मुकुट राय के राज में 66 यानी छियासठ परगने थे, ठीक है, छियासठ सिक्सटी सिक्स परगने थे, ठीक है। नागवंशी राजा फनी मुकुट राय को नागवंश का आदि पुरुष माना जाता है। आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि किस पुरुष को, है ना, या किस राजा को नागवंशी में नागवंश का आदि पुरुष माना जाता है, तो आपके ऑप्शंस में ये जरूर रहेंगे और आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इम्पोर्टेंट है, पिछले कुछ ईयर का यानी कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस को भी हम लोगों ने यहाँ पे रखा हुआ है, जो कि ये पहले क्वेश्चंस में आ चुका है। सुतियांबे को नागवंशी राजा फनी मुकुट राय ने अपनी राजधानी बनाई, यानी कि नागवंशियों के जो शासन व्यवस्था हुई या राज व्यवस्था हुई तो उसकी राजधानी क्या थी, तो सुतियांबे को नागवंशी राजा ने बनाया इसको, ठीक है। यहाँ तक याद हो गया। आगे बढ़ते हैं। रांची स्थित जगन्नाथ मंदिर का निर्माण नागवंशी शासक एनी शाह उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में बनवाया था। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको वीवीआई कर लीजिए आप, और ये प्रीवियस ईयर में आया भी हुआ भी ये क्वेश्चन है और इसको याद रखेंगे, ठीक है। किस मंदिर के बारे में बात हो रही है? रांची में स्थित जो जगन्नाथ मंदिर है उनका निर्माण किसने करवाया, तो नागवंशी शासक एनी शाह ने। कब करवाया, तो उन्नीस सौ इकसठ, नाइनटीन सिक्सटी वन ईस्वी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नागवंशियों के ये पॉइंट तो याद हो गया। नागवंशियों के समय में ही पहले के जैसा कर व्यवस्था, देखिए जो टैक्स लगता था, भू व्यवस्था जो लैंड टैक्स लगता था और शासन व्यवस्था मुंडाओं की तरह ही चलते रहे। जैसा मुंडाओं ने दिया था वैसा ही इन्होंने भी कुछ ज़्यादा परिवर्तन नहीं किया। थोड़ा बहुत तो होता ही है, लेकिन कुछ विशेष व्यवस्था में परिवर्तन नहीं किया, इसीलिए लगभग वैसा ही था, ठीक है। इस व्यवस्था में पहली पहली शताब्दी से लेकर सोलहवें शताब्दी तक कोई परिवर्तन नहीं हुआ, यानी कि पहले शताब्दी से लेकर सोलहवीं शताब्दी तक कोई परिवर्तन नहीं हुआ, याद रखिएगा, ठीक है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। लेकिन इस परंपरा का पहला प्रभावीकार हस्तक्षेप मुगलों के आक्रमण कार्यकाल से अर्थात 1585 ईस्वी से शुरू हुआ। ठीक है, 1585 ईस्वी से जब मुगलों ने आक्रमण किया इनके जगह पर, इनकी व्यवस्थाओं पर, तो धीरे धीरे वो ऑटोमेटिकली है कि वो प्रभावित होने लगा, और प्रभावित होने लगा तो धीरे धीरे कुछ ना कुछ चेंजेस आते रहेगा, आना है। ठीक है, तो इस बात को भी हम लोग याद हो गई, यह हम लोग को समझ में आ गया। अब देखिए मुगलों ने हमला किया वहाँ पे, तो उसके बाद क्या हुआ, मुगल सेना यहाँ के राजाओं से नजराना लेने लगी, यानी कि नजराना मतलब एक टैक्स के रूप में कि आप मुझे ये दो वो दो, अदरवाइज हम आप पर आक्रमण कर देंगे, हम आपको ये नहीं करने देंगे, वो नहीं करने देंगे, क्योंकि एक स्ट्रांग सेना के रूप में मुगल सेना को माना जाता था उस टाइम में। ठीक है, तो राजाओं ने भी चलिए एक दो शर्त को मान लिया कि जो भी शर्त हम लोगों ने रखा, मुगलों ने जो भी रखा हमारे राजाओं के प्रति, उन्होंने मान लिया कि चलिए शांति से रहने के लिए आप भी रहो हम भी रहेंगे। ठीक है, तो अब जो नियमित रूप से ये नजराना लेने लगे तो इनको माल गुजारी कहा जाने लगा। ये देखिए याद रखिएगा, माल गुजारी का नाम से किसे जाना जाता था, तो जो मुगल के सेना ने जो राजाओं से नजराना लेने लगे, यानी कि टैक्स के रूप में लेने लगे, उसी को धीरे धीरे ये कंटिन्यूअसली ये बना दिया गया कि नहीं, पहले था कि कभी कभार लेते थे, इसके बाद वो जनरली वो लेने लगे हमेशा, महीने भर या तीन महीने में या चार महीने में या एक वर्ष में इन्होंने आपके बांध दिए उस राजाओं के लिए कि इतना आपको ये देना ही पड़ेगा। तो इसको क्या कहा जाने लगा, मालगुजारी, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। नागवंशी शासन काल में जो व्यवस्था हो रही थी उसमें कर या मालगुजारी लेने की प्रथा साधारण बात नहीं थी। ऑब्वियसली जो बात है, जबकि आप जनरली आपकी कोई भी चीज़ आपसे डायरेक्ट आके लगान मांगे, आप राज व्यवस्था अगर चला रहे हैं और फिर भी आपको टैक्स देना पड़े तो वो साधारण बात नहीं होगी। ऊपर से मुगलों का जो मुगल जो शासक थे या मुगल के जो भी सेना थे, उनका ये धीरे धीरे ये बढ़ने लगा, धीरे धीरे उनके ऊपर लालच आने लगा कि ये तो फ्री में मिल रहा है मुझे, वहाँ से टैक्स आ रहा है, तो मैं धीरे धीरे और भी ज़्यादा ये क्या करने लगे, प्रतिबंधित करने लगे, राजाओं के रूप में राजाओं को और भी प्रताड़ित करने लगे, उनको और टॉर्चर करने लगे कि और ज़्यादा मुझे चाहिए, क्योंकि वो लोग जान रहे थे, मुगल सेना जान रहे थे कि हम लोग एक स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट है यहाँ पे, हम लोग कभी भी चाहे तो राजा को परेशान और भी ज़्यादा कर सकते हैं और वो पूरा राज हम लोग अपना सकते हैं। ठीक है, तो वो सोचे कि अब क्या करें, नागवंशी राजाओं से और भी ज़्यादा टैक्स वसूल है, तो वो डिमांड उनका दिन ब दिन बढ़ते गया। तो उससे क्या हो गया कि अब जो कर या मालगुजारी जो देते थे वो धीरे धीरे क्या हो गया, डिफिकल्ट होने लगा। तो नागवंशी राजाओं को पूरे राज्य की मालगुजारी देना असंभव होने लगा, है ना। आगे बढ़ते हैं।
सोलह सौ सोलह ईस्वी में कर नहीं दे पाने के कारण छोटा नागपुर खास के महाराजा दुर्जन साल को कैद कर ग्वालियर के किले में बारह वर्षों तक जहांगीर द्वारा रखा गया था। जो मुगल राज थे जहांगीर, जहांगीर जो थे उन्होंने क्या किया, जो 1616 ईस्वी में अब देखिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगा और जब उनका कर वो नहीं चुका पाने लगे तो अब उनको दंड मिलने लगा। अब राजा को टॉर्चर करने किया जाने लगा कि आपको कैद कर लिया जाएगा। तो फिर अब जब ज़बरदस्ती नहीं ही दे पाए तो उनको उठा ले गए। किनको? तो उस टाइम छोटा नागपुर खास के महाराजा कौन थे? दुर्जन साल, याद रखना, इनको ग्वालियर के किले में कैद करके रख लिया गया। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। और बारह वर्षों तक रखा गया था, ये एक दो वर्ष की बात नहीं है, बारह वर्षों तक रखा गया था। और किसके द्वारा? तो जहांगीर के द्वारा रखा गया था, जहांगीर के द्वारा रखा गया था। छः हजार रुपये सालाना कर देने की सहमति के आधार पर दुर्जन साल को कैद से आज़ाद कर दिया गया। अब क्या हुआ कि एक उन लोगों के बीच में जो भी है बातचीत हुई कि ठीक है अब हम छः हज़ार रुपये तक आपको, और उस समय के सोचिए कि छः हज़ार रुपये कितना के बराबर होता था जब आपके रुपये एक पैसा चलता था, तो उस टाइम में छः हज़ार रुपये सोचिए कि इतना ज़्यादा वैल्यूएबल था, है ना। अभी के लगभग में साठ करोड़ सत्तर करोड़ इतने के लगभग में हो सकता है, है ना। अब सोचिए कि छः हज़ार रुपया वो सालाना देने का एक सहमति जताई कि ठीक है, तो फिर दुर्जन साल को बारह साल के कैद के बाद छोड़ दिया गया। अब क्या हो गया, नागवंशी राजा पर कर बढ़ता चला गया, लेकिन प्रजा प्रजा से यहाँ पे कर लेने का कोई रिवाज नहीं था। यानी कि प्रजा से नागवंशी राजाओं ने कभी कर नहीं लिया कि आप कृषि कर रहे हो, आप कर दो, आप इसके लिए। तो वो जो भी और बिजनेस वगैरह से या जो भी और राज्य चलाने के टर्म में कुछ पैसे जो इकट्ठा होते थे उसी से ये लोग धीरे धीरे उसको चुका रहे थे। लेकिन अब क्या हो गया, लगातार बढ़ते कर को देखकर नागवंशी राजाओं ने अपने व्यवस्था को बदलकर लोगों से कर लेना स्टार्ट कर दिया। आप देखें कि हमारे सिर्फ राज व्यवस्था से जो हमारे पैसे आते हैं या राज व्यवस्था से जो इनकम होता है उससे मेरा कर देना या टैक्स देना इम्पॉसिबल हो गया। तो अब उनके जो सलाहकार थे, किनके सलाहकार, तो दुर्जन साल, इन्होंने ही ना यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन सहमति जताई कि छः हजार रुपये हम देंगे, है ना। तो अब इनका आदेश के अनुसार क्या हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, अब धीरे धीरे इन्होंने प्रजा के ऊपर लगा दिया कि लगातार ज़्यादा कर का टेंशन बढ़ रहा है, हेडेक बढ़ रहा है, तब धीरे धीरे लोगों के द्वारा ही कर लेना शुरू कर दिया गया, ठीक है। तो नागवंशी राजाओं ने पढ़ा के प्रमुख मानकियों को भूयर कहा गया। ठीक है, याद रखिएगा आप, ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए रेड में इसको थोड़ा सा बोल्ड कर दिया गया, आपको याद करने में काफ़ी आसानी होगा। और आपको इसका अगर नोट्स चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। अदरवाइज आपको फिर भी लगे कि वहाँ से भी नहीं हो रहा है तो आप डायरेक्ट नीचे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अदरवाइज आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हम लोग इसका नोट्स को प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, तो ये जो है नागवंशी राजाओं ने पढ़ा के प्रमुख मानकियों को, जिसको भूयर कहा गया, मालगुजारी वसूलने का आदेश दे दिया गया। यानी कि वो उनको भेज दिया गया कि आपको ये काम हमेशा करते रहना, मालगुजारी का, आप जाके टैक्स वसूलिए लोगों से, आम जनताओं से। अब क्या हो गया कि समय के साथ राजाओं ने अपने अलग अलग जमींदारी या जागीरदार रखने लगे। जागीरदार रखने लगे मतलब कुछ होते हैं ना कि असिस्टेंट टाइप का, कि आप जाइए, आप जाके वसूलिए, आप वहाँ जाके वसूलिए, आपको इस क्षेत्र में जाके वसूलना है, तो वही जागीरदार कहलाने लगे, जो कि टैक्स वसूली के लिए स्पेशली या मालगुजारी वसूलने के लिए स्पेशली उनको पावर दिया गया कि पूरा राज्य में जहाँ भी कोई भी जनता है एरिया, उस एरिया में जाके सर्वे करेंगे किसने टैक्स दिया नहीं दिया, उनसे लेकर आपको आना है, यानी कि वसूली करना है। अब देखिए, इससे भूइहरों की स्थिति में भी दयनीय हो गई, और भी दयनीय होगी भूइहरों का। अब क्या हो गया, जागीरदार जो कि टैक्स या मालगुजारी वसूलते थे, किंतु कर नियमित रूप से नहीं दिया जाता था, है ना। ऑब्वियसली इस बात है कि प्रजा पे अचानक से अगर हेडेक आ जाए, अचानक से उस पर बर्डन आ जाए कि मुझे देना है टैक्स देना, तो वो भी कहाँ से देंगे, उनको भी कहीं ना कहीं कृषि से उठा के उसको बचा के देना पड़ेगा, बचत करके देना पड़ेगा। क्योंकि आप अगर पहले के ज़माने में लोग उतना बचत नहीं करते थे, क्योंकि उस टाइम में कोई वैसा बैंक वगैरह का व्यवस्था नहीं होता था कि लोग बचत करेंगे। वो लोग दिन गुजारी के रूप में जो भी कृषि वगैरह के लिए होता था उन्हीं के अकॉर्डिंग आप कमाई रखते थे और उन्हीं के अकॉर्डिंग हमारा उनका पूरा मतलब डेली का ज़िंदगी चलता था। अब अचानक से टैक्स का जो प्रॉब्लम आ गया या टैक्स उनके सामने एक चुनौती आ गया कि आप मुझे टैक्स देना है, तो वो कहाँ से देंगे अचानक से, तो वो धीरे धीरे आप उसका अरेंजमेंट अलग से करेंगे, बचा के रखेंगे, जो कि अपने डेली का माल गुजारी या डेली का रोज़मर्रा की ज़िंदगी को जीते हुए वो जितने बचा पाएंगे पैसे तभी तो देंगे। तो अब क्या हो गया, ये नियमित रूप से नहीं दिया जा रहा था, तभी दिया जा रहा था जब मुगल बादशाह उसका डेफिनेटली मांग करता था कि मुगल बादशाह की अब मांग आ गई है, अब सब मालगुजारी जमा करें। तो वो क्या होता था, धीरे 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 लोग अब जमा करने लगे उसमें। अब देखिए, जैसे अनियमित टाइप से जो व्यवस्था को यहाँ पे जो नजराना या पेशकश कहा जाता था, ठीक है। अनियमित कर व्यवस्था को नजराना या पेशकश कहा जाता था, यानी कि अभी हम लोग जैसे बोलते हैं ना गिफ्ट, गिफ्ट भी आप इसको बोल सकते हैं कि एक गिफ्ट के रूप में आप पेश, पेश किया जाता था वहाँ पे कि राजा जी लीजिए हमारे तरफ से इस बार का ये भेंट है आपके लिए, है ना, ये भेंट है। जरूरी नहीं है आप उसको कर के रूप में बोलो, हालांकि वो था कर ही, लेकिन अपना थोड़ा सा होता है ना व्यवस्था को नियमित बनाए रखने के लिए जब मर्जी तब जाके वहाँ पे एक पेशकश रख देते थे कि इस बार हम लोग इतना रुपए आपको दान में दे रहे हैं, आप इसका यूटिलाइज कीजिए, सहयोग राशि दे रहे हैं, ठीक है। अब क्या हो गया, अंग्रेजों का आगमन मुगलों के बाद सत्रह सौ पैंसठ में दीवानी मिलने के बाद हुआ। अब देखिए, अब धीरे धीरे अंग्रेजों के आक्र मतलब आगमन होने लगी यहाँ पे, और मुगलों के बाद सत्रह सौ पैंसठ में दीवानी मिलने के बाद हुआ। अंग्रेजों का आगमन के साथ ही इस क्षेत्र को पटना काउंसिल की व्यवस्था में फोर्ट विलियम के अधीन रखा। अब देखिए, अंग्रेज जब आ गए तो उस टाइम फोर्ट विलियम है ना, पटना की काउंसिल की व्यवस्था में इस पूरे क्षेत्र को रख लिए, ठीक है। यानी कि छोटा नागपुर क्षेत्र पूरा इधर का जितना एरिया था जहाँ पे भी नागवंशी शासन की व्यवस्था थी, सभी को क्या कर लिया गया, फोर्ट विलियम के अधीन रखा गया। अब देखिए, इस क्षेत्र को सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी तक कोई भी नियमित कर नहीं मिला, ठीक है। इस क्षेत्र को सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में तक कोई भी आपका कर नहीं मिला, यहाँ पे कोई भी नियमित कर नहीं मिला, मतलब वो अनियमितता पहले से था, जो नजराना या पेशकश देते थे, नजराना या पेशकश, वो उसी के टर्म में हमेशा मिलते रहा। अब आगे आते हैं, तब नागपुर खास के लिए, छोटा नागपुर जो है ये छोटा नागपुर होगा, तब छोटा नागपुर खास के लिए एस जी, याद रखिएगा, S G Heatley, S G Heatley को प्रथम सिविल कलेक्टर नियुक्त किया गया, ठीक है। परंतु इन्हें भी संग्रहण में सफलता नहीं मिली। अब क्या हो गया कि अनियमित तरीके से टैक्स मिलता था, अनियमित तरीके से मतलब वो रेगुलर नहीं हो गया, इर्रेगुलर हो गया, इर्रेगुलर टाइप का अब मिलने लगा। तो अब इसके लिए एक कलेक्टर का नियुक्त किया गया, सिविल कलेक्टर का, जो कि स्पेशली आप जाके उसका टैक्स लेके आओ। फिर भी उनको भी सफलता नहीं मिली, ठीक है, क्योंकि अचानक से किसी कोई भी व्यवस्था कर आपको कर नहीं दे पाएंगे। अंग्रेजों ने कर वसूलने के कई नए तरीके अपनाए और उन्हें पूर्ण सफलता नहीं मिली, उन्हें सफलता नहीं मिली इस बारे में। कर नियमित वसूली के लिए उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में अस्थायी बंदोबस्त के बहाने राजा महाराजाओं को जमींदार दिया गया। देखिए अब क्या हो गया, अंग्रेजों ने स्पेशली अपने तरफ से जितने भी राजा महाराजा थे सबके लिए एक एक नियुक्ति कर दिया, एक एक जमींदार दे दिया कि ये मेरे तरफ से रहेंगे, आपके राजघराने में, आपके जो भी राजा महाराजा के जो भी व्यवस्था में होते थे सभी, उनके बीच में ये भी रहेंगे और ये हमारे तरफ से आपको हमेशा याद दिलाते रहेंगे। तो ये क्या हो गया, महाराजा को जमींदार दिया गया। इस समय एक महत्वपूर्ण परिवर्तन हुआ था, जागीरदारी प्रथा जमींदारी प्रथा में बदल गया। जो जागीरदारी प्रथा था वो, वो क्या हो गया, जमींदारी प्रथा में बदल गया। इस व्यवस्था से इस व्यवस्था से प्राचीन काल से चली आ रही मुंडाओं और नागवंशियों की राज व्यवस्था समाप्त हो गए, जो कि ज़्यादा प्रताड़ित करने वाला राज व्यवस्था नहीं था, जो कि बहुत ही आसान राज व्यवस्था था, जो कि कभी भी जनता से कर नहीं लिया या कर या टैक्स नहीं लिया गया था। अब उसके बहुत सारी व्यवस्थाएं खराब हो गई, बहुत सारी व्यवस्थाएं टूट गई, बहुत सारी व्यवस्था इरेगुलर हो गई और धीरे धीरे अब अंग्रेज़ों के अधीन आने लगे सभी सभी राजा और महाराजा अंग्रेज़ों के अधीन आ चुके थे। और इसके बाद अंग्रेज़ों की विधि व्यवस्था की शुरुआत होती है, जहाँ पे उनकी मनमर्जी अब स्टार्ट हो गई। राजा महाराजाओं पे दबाव बनाया जाने लगा और राजा महाराजा क्या करने लगे, अब उस दबाव के चलते जनता पे फिर दबाव डालने लगे, अब जनता से कर वसूलने लगे। ठीक है, राजा महाराजा कर अंग्रेजों के लिए कर वसूलने वाले मात्र रह गए थे, है ना। वो वही बात होगी कि राजा महाराजाओं पे अब दबाव आने लगा अंग्रेजों का, और उस राज व्यवस्था को भूलते हुए राजा महाराजाओं को मजबूरन जनता के ऊपर दबाव बनाया जाने लगा कि आपको कर देना है। ठीक है, तो इतना मेन पॉइंट आपके लिए ये सब सारा था नागवंशी के लिए, है ना। तो जितना भी है और कुछ पॉइंट्स है इसके बारे में भी हम लोग देख लेते हैं। ये देखिए, तब नागपुर खास के लिए ये तो हम लोगों ने चर्चा कर लिया इसके बारे में। कहाँ तक हो गया, हाँ, विधिवत सम, समाप्त हो गई और राजा महाराजा अंग्रेजों के लिए कर वसूलने मात्र रह गए थे। नए कानून एवं नियम आने लगे जहां राजा और महाराजाओं मुंडा मान की पढ़ा पंचायत समाप्त हो गए। ठीक है, देखिए ये सब जो वर्ड आता है ना आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि मुंडा मान की किन्हें कहा जाता था, पढ़ा पंचायत क्या होता है, ये सब चीज़ आपको देखने की ज़रूरत है। आप पिछले वीडियो को देखिए मेरा, आपको डेफिनेटली वो याद हो जाएगा एक ही बार में। ठीक है, पूरे देश के साथ साथ छोटा नागपुर अंग्रेजों के अधीन हो गए। अब अंग्रेज इसमें आके शासन करने लगे और जो भी नागवंशी राजाओं की राजव्यवस्था थी सब धीरे धीरे खत्म होने लगी, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग कोई काम ही नहीं होता था। अब अंग्रेजों ने को टैक्स चाहिए था अंग्रेजों को, और टैक्स के लिए क्या करते थे, राजाओं पे प्रेशर बनाते थे। अब राजाओं पे प्रेशर बनाते थे तो राजा जनता से टैक्स वसूलती थी, क्योंकि वो क्या कर सकते हैं, है ना। जो भी बिजनेस वगैरह होता था सब तो ठप कर देता था अंग्रेज, हर जगह लूटने के पर्पज से हमेशा आते जाते थे, घूमते रहते थे, है ना। तो हर एक चीज़ में उन्होंने पाबंदी लगा दी अंग्रेज़ों की। और भी बहुत सारे क्रियाकलाप हुई।
अंग्रेज़ों के लिए, और वो कहीं ना कहीं हमारे भारत देश को धीरे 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 अंदर से खोखला करते गए और इसके बारे में हम लोग हिस्ट्री में फिर कभी जानेंगे। तो फिलहाल नागवंशी शासन व्यवस्था के लिए जितना भी महत्वपूर्ण बातें थी वो हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया, और मेरे ख्याल से हम लोगों ने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस को भी यहाँ पे पॉइंट आउट कर लिया जो कि प्रीवियस ईयर में आपके क्वेश्चंस आए हुए हैं। इसलिए आप अपने तैयारी को कंटिन्यू रखिए और हमारे साथ आप बने रहिए। JPSC PT स्पेशल बैच में आप लोग ज़रूर ज्वाइन कीजिए, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है आपका यूट्यूब में। और आप जाते जाते जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और लाइक कर ही दीजिए, ठीक है। और हमारे बहुत सारे अलग से बैच चलते हैं जो कि SSC, R R B, N T P C group D, JPSC, BPSC, junior engineer, assistant engineer वगैरह के सभी लगभग कोर्सेस हमारे फ्री ऑफ कॉस्ट आपके यहाँ पे चलते हैं। तो उसके लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बहुत ही ज़्यादा वैल्यू में शेयर भी कीजिए और कमेंट भी कीजिए कि आपको कौन से टॉपिक से आपको यहाँ पे वीडियो चाहिए। चाहे आप JPSC के कोई भी टॉपिक को आप अगर यहाँ डील कराना चाहते हो तो हम करेंगे आपकी सारी डील को पूरी और आपको शेयर करना है इसको, ठीक है। तो कमेंट कीजिए और all the very very best. आपकी जो भी तैयारी है बहुत सटीक हो और बहुत ही बेहतरीन हो, वो प्रयास हमारा भी रहेगा और आप अपने मेहनत से इस मुकाम को आसानी से अचीव कर सकते हो, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ Study Tips के साथ, यूट्यूब चैनल के साथ। सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। तब तक के लिए आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नए क्लास में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर और आपके JPSC exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक। तब तक के लिए जय झारखंड, जय हिंद, धन्यवाद।